बैंक की एफडी तोड़ दी है मैंने, तुम्हारी कोचिंग की फीस हो जाएगी इससे।
और बाकी के खर्चों के लिए ये।
यूपीएससी के लिए दिल्ली जाना ज़रूरी नहीं है। अपने सपनों का बोझ अपनों पे मत डालो। अब दिल्ली मत चल।
तू भीड़ नहीं, तू भेड़ नहीं, तू भीड़ नहीं, तू भेड़ नहीं, तू दुनिया के पीछे मत चल। तू शेर नहीं, तू सवा शेर, अब की बारी कर दे हलचल। दिल्ली मत चल, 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 दिल्ली मत चल।
तुम तो दिल्ली जाने वाले थे ना तैयारी के लिए?
जब यूपीएससी के सारे सुपर टीचर्स खुद मेरे पास आ रहे हैं, दिल्ली क्यों जाना?
तू जहाँ वहीं से सीखेगा, तू अपने दम पे जीतेगा, तुझे रोक सकेगी क्या दिल्ली, तेरा नाम आसमां चीखेगा।
दिल्ली मत चल, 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 दिल्ली मत चल।
तो जो कोई भी ये क्राइटेरिया मीट कर लेता है उसे सिटीजनशिप बाय डिसेंट मिल जाएगी। एनी डाउट? चलिए आगे बढ़ते हैं फिर।
सर,
सिटीजनशिप बाय रजिस्ट्रेशन। देखिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट क्यों है? इसीलिए है क्योंकि लास्ट ईयर के यूपीएससी एग्जाम में 20 नंबर का आया था। How many marks?
अपनी शर्तों पे जीना है, तुझे ज्ञान तोड़ कर पीना है। दुनिया को मोड़ इशारों पे, तू दुनिया के रंग में मत ढल। दिल्ली मत चल, दिल्ली मत चल,
हैशटैग दिल्ली मत चल बहुत तेजी से वायरल हो रहा है और आज हम कुछ ऐसे स्टूडेंट्स के बीच हैं जिन्होंने ट्रेडिशनल कोचिंग क्लासेस को रिजेक्ट करने का फैसला ले लिया है।
तू देश का आने वाला कल, दिल्ली मत चल, दिल्ली मत चल, दुनिया देखेगी तेरा बल। दिल्ली मत चल, दिल्ली मत चल।
इंडिया के सुपर टीचर्स के साथ अब होगी यूपीएससी क्रैक। डाउनलोड करो testbook ऐप।
हेलो दोस्तों and welcome to testbook dot com. I hope so audio video आपको परफेक्टली आ रही होगी, सुनाई दिखाई अच्छे से दे रहा होगा। और आज हम लोग बात करने वाले art and culture, मतलब हमारे यहाँ का जो कला और संस्कृति है, मतलब फेस्टिवल हो गया, डांस फॉर्म हो गए, है ना, उन सब के ऊपर हम लोग बात करने वाले। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है जो एग्जाम में लगातार पूछे जा रहे हैं और उसको ऊपर हम लोग यहाँ पर पूरा चर्चा करने वाले हैं। तो बहुत ध्यान से इन प्रश्नों को बनाते हैं और इन प्रश्नों के ऊपर महारत हासिल करते हैं। तो अगर आपको ऑडियो वीडियो अच्छे से आ रही है तो मुझे एक बार जय हिंद करके बता देंगे और अपने दोस्तों के साथ वीडियो के लिंक को शेयर कर दो जल्दी से। जितने भी दोस्त हैं सभी लोग यहाँ पर अपने दोस्तों के साथ वीडियो के लिंक को शेयर कर देंगे। अगर आपका textbook पास खत्म हो गया है, जहाँ पर आपको कई सारे एग्जाम्स के जो है मॉक टेस्ट देने का मौका मिलता है, आप यहाँ पर रिन्यू कर सकते हो with the coupon code P A C P A S S, pack pass coupon code का इस्तेमाल करके आप वापस से इसको रिन्यू कर सकते हो, ठीक है ना। और हर दिन पांच लकी विनर को मिलेगा आईपीएल मैच देखने का मौका। तो बारह और तेरह दो तारीख तक ये ऑफर चलने वाला है, तो यहाँ पर आप कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर कुछ मेले हैं और यहाँ पर कुछ डिस्ट्रिक्ट दिए गए और यहाँ पर मैं मैचिंग करवाना चाहता हूँ। जैसे कि देवी पाटन मेला, कंपाली फेयर, बटेश्वर का मेला और ददरी मेला यहाँ पर दिए गए और आगरा, बलरामपुर, फर्रुखाबाद और बलिया ये जगहों के नाम दिए गए। तो आपको मैच करना है कि भैया कौन सा मेला जो है ये कहाँ पर लगता है। चलिए जल्दी से जवाब दीजिए फटाफट। तो यहाँ पर जनता बोल रही है सर अगर हम देखेंगे देवी पाटन का जो मेला है ये बलरामपुर में आपको लगता हुआ दिखाई देगा। देवी पाटन का मेला बलरामपुर में लगता है। उसके बाद से कंपाली का जो मेला है ये फर्रुखाबाद में आपका लगता है। उसके बाद से बटेश्वर का मेला आगरा में आपको देखने को मिलेगा और ददरी मेला जो है ये बलिया में आपका होता है। तो ये हमारे मेले हैं जो कि हमारे पिछले बार अभी का जो एमटीएस का एग्जाम था उसमें मेले के बारे में पूछा गया था। इसी तरीके से एसएससी का जो सिलेक्शन पोस्ट का एग्जाम था वहां पर भी पूछा गया था, इसलिए आपको ये जानना बहुत जरूरी है। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। फिर से देखेंगे देवी पाटन का मेला बलरामपुर, हमारा कंपाली का मेला जो है ये हमारा लगता है फर्रुखाबाद में, है ना। बटेश्वर का मेला लगता है हमारे आगरा में और ददरी मेला बलिया में। चलिए अगला प्रश्न बनाते हैं। India Gate was build in the memory of, हमारा जो इंडिया गेट है जो दिल्ली में है उसका निर्माण किसकी याद में बनाया गया था? तो बांग्लादेश वॉर है, वर्ल्ड वॉर सेकंड है, वर्ल्ड वॉर प्रथम है या इंडो पाक वॉर है? जल्दी बताइए क्या होना चाहिए। बच्चे पार्टिसिपेट करें जल्दी से। बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सही जवाब क्या होना चाहिए। <clears throat> चलिए, तो वर्ल्ड वॉर प्रथम की तरफ जनता जा रही है। World war first, world war first जितने लोग बोल रहे हैं बिल्कुल सही है। ये हमारा 1914 से लेकर के ये स्टार्ट हुआ था और 18 तक, मतलब चार साल तक ये युद्ध हुआ और बहुत सारे सैनिक यहाँ पर हमारे जो है वो शहीद हुए थे। ब्रिटिश इंडिया ने उनका इस्तेमाल किया था। तो यहाँ पर वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब सही होता हुआ दिख रहा है। इंडिया गेट में उनकी याद में बनाया गया। अभी रिसेंटली करंट अफेयर्स की एक न्यूज थी कि इंडिया गेट में एक होलोग्राम बनाया जा रहा है, एक पर्सनालिटी जो है उनका होलोग्राम इमेज बनाया गया है और बाद में ये स्टैचू, ये मूर्ति उनकी यहाँ पर बनाई जाएगी इंडिया गेट के सामने। तो उस पर्सनालिटी का नाम है, शायद सभी को पता होगा, तेईस जनवरी को जिनका जन्म दिवस होता है और इस दिन हम लोग पराक्रम दिवस मनाते हैं, पराक्रम दिवस मनाते हैं और उन पर्सनालिटी का नाम है स्वामी विवेक, सॉरी हमारे जो है <laughs> सुभाष चंद्र बोस जी। सुभाष चंद्र बोस जी का होलोग्राम वहां पर दिखने वाला है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया गेट में, ठीक है ना। तो हमारे लिए काफी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आएगा, टिक करना है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, इनमें से कौन बौद्ध कला का गलत मेल है, मतलब यहाँ पर जो है गलत मिलाया गया है। तोरण का टेम्पल गेट, हमारा शिखर मंदिर चोटी, स्तूप का मतलब होता है टेम्पल माउंड, मतलब मंदिर का टीला, यहाँ पैगोडास का मतलब होता है टेम्पल कोन, जो शंकुकारी मंदिर होता है। तो इनमें से कौन सा गलत है ये आपको बताना है। तीन सही है, एक गलत है। तोरण का मतलब होता है गेट, शिखर का मतलब होता है चोटी, स्तूप का मतलब होता है टीला और पैगोडा का मतलब होता है कोन। एक गलत है, आपको जवाब देना है। तो बढ़िया प्रश्न है, याद रखिएगा। हमारे पैगोडा का मतलब होता है डोम, गुंबद, गुंबज जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पर कौन दिया है, तो ये गलत मैच है, याद रखिएगा, एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। तो यहाँ पर गुंबज के ऊपर टिक करना है। अगला क्वेश्चन है, सूफी संत हमीउद्दीन की जो दरगाह है ये कहां पर आपको देखने को मिलेगी? राजस्थान में संत हमीउद्दीन की दरगाह जूनागढ़ में, नागौर में, तारागढ़ में, मेहरानगढ़ में, कहां पर आपको देखने को मिलेगी? सभी बच्चे जवाब देंगे। यहाँ पर जनता बोल रही है सर अगर आप संत हमीउद्दीन दर की दरगाह की बात करेंगे, हमीउद्दीन, देखिए सबसे पहले तो हमारे आ, शेख मोइनुद्दीन की दरगाह कहाँ पे है? तो अजमेर में है ना। शेख सलीम चिश्ती की दरगाह कहाँ पर है? तो फतेहपुर सीकरी में, फतेहपुर सीकरी में सलीम चिश्ती की दरगाह है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हमारे जो हमीउद्दीन की दरगाह है ये आपको नागौर के किले में देखने मिलेगी, ठीक है। तो यहाँ पर नागौर के किले के ऊपर टिक करना है। पवनपुई ये किस राज्य का हमारा ट्रेडिशनल हमारा जो है वो टेक्सटाइल है, पारंपरिक कपड़े, नाम है पवनपुई। पंजाब है, मिजोरम है, अरुणाचल प्रदेश है या हिमाचल प्रदेश है? पवनपुई जो है ये हमारे कौन से राज्य का हमारा ट्रेडिशनल ड्रेस है? नाम से आपको ये लग रहा होगा कि ये हमारा नॉर्थ ईस्ट एरिया का है ना, वहीं पर ही ऐसे नाम होते हैं, तो जनता को काफी कुछ तक लग रहा है।
यहाँ पर Mizoram is right answer. Mizoram जिसकी कैपिटल आइजोल है, वहां पर पवनपुरी ये पारंपरिक कपड़े पाए जाते हैं। वड़ककुनाथ का मंदिर, वड़ककुनाथ का जो टेम्पल है ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक या मध्य प्रदेश। आ, तो भगवान विष्णु को समर्पित ये हमारा द्रविडियन स्टाइल में बनाया गया टेम्पल है वड़ककुनाथ का मंदिर, और ये हमको देखने को मिलेगा केरला में। तो जितने लोग यहाँ पर केरल बोल रहे हैं उन बच्चों को यहाँ पर नंबर मिलता हुआ दिख रहा है, तो केरल सही उत्तर है। अगला क्वेश्चन है, मुगल चित्रकला किसके शासनकाल में अपने सबसे शीर्षतम उच्च स्तर पर थी? अकबर है, जहांगीर है, शाहजहां है या औरंगजेब है? तो अगर हम यहाँ पर पेंटिंग की बात करें मुगल शासनकाल में, तो सबसे ज्यादा नंबर एक पर किसके शासनकाल में सबसे ज्यादा फली फूली थी? तो यहाँ पर अगर जनता हम लोग बात करें तो जो हमारी पेंटिंग है मुगल शासनकाल की, ये जहांगीर के शासनकाल में सबसे ज्यादा हाई ऑन द टॉप थी, सबसे उच्चतम स्तर पर आपको दिख रही थी। इनमें से कौन सा नृत्य के नृत्य के साथ साथ एक उत्सव भी है, मतलब ये एक हमारा फेस्टिवल भी है और ये एक हमारा डांस फॉर्म भी है। बिहू है, पोंगल है, बैसाखी है या चेरव है, मतलब दोनों है यहाँ पे। बहुत बढ़िया। तो जनता काफी ज्यादा कंफ्यूज दिखाई दे रही है, फेस्टिवल और फोक डांस दोनों है। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही जवाब होना चाहिए बिहू है। बिहू ये हमारा एक असम का फेस्टिवल भी है और दोस्तों ये हमारा एक डांस फॉर्म भी है, है ना। पोंगल ये एक फेस्टिवल होता है हमारे तमिलनाडु का, बैसाखी फेस्टिवल होता है पंजाब का, चेरव फेस्टिवल होता है हमारे कहाँ का, मिजोरम का। चलिए डांस होता है। इनमें से कौन से दो प्रकार के शिल्पकारों के बीच का अंतर है? Which of the following is the between two type of artist artisan. तो ये हमारा राजतरंगिणी है, पंचतंत्र है, उपनिषद है या अर्थशास्त्र है। दो प्रकार के शिल्पकारों के बीच का अंतर जो है वो क्या कहलाएगा? तो यहाँ पर सही जवाब होना चाहिए अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र यहाँ पर हमारे दो प्रकार की शैलियों के बीच के अंतर को बताता है। अभी आपके सामने अगला प्रश्न है, आपके सामने कुछ ट्राइब्स दी गई हैं और कुछ ट्रेडिशंस दिए गए हैं। अभी आपको बताना है कि ये किससे मैच खाती है। सरहुल है, नौकरेंद है, हमारी खेराई पूजा है, ये हमारे ट्रेडिशन है, सभ्यताएं हैं, और ये ट्राइब्स है, जनजातियां हैं, जारव है, खासी है और बोडो है। मैच करना है कि कौन सा हमारा पेयर सही है, कौन सा जो है वो हमारा सही है। ठीक है, तो यहाँ पर जनता बोले सर सही उत्तर होना चाहिए दो और तीन। हमारे खासी नौकरेम की पूजा करती है और खेराई बोडो जनजाति करती है। सरहुल जो है ये हमारे आ, बोल सकते हैं कि झारखंड में जो हमारे भील जनजाति के लोग झारखंड मध्य प्रदेश में वो सरहुल के लिए जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस चित्रकला मूल को भारत में चित्रकला के इतिहास का मील का पत्थर मानते हैं? Which of the following painting origin is considered to be landmark in the history of painting in India?
पाला है, वेस्टर्न इंडिया स्कूल पेंटिंग है, मुगल स्कूल पेंटिंग है या डिक्कन स्कूल ऑफ पेंटिंग है। बताइए कौन जो है वो हमारे हिंदुस्तान में चित्रकला के इतिहास के मील के पत्थर के रूप में जानी जाती है। तो दोस्तों हम अगर देखेंगे तो हमारे यहाँ पर जो पेंटिंग है उसका इतिहास मुगल शासनकाल में बहुत तेजी से फैला और वो भी जहांगीर के शासनकाल में। तो आप यहाँ पर टिक करेंगे और आपको आसानी से नंबर मिल सकता है। उत्तरायण का त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? उत्तरायण का त्योहार अगर आप देखेंगे 14 जनवरी को जब हमारे नॉर्थ इंडिया में मकर संक्रांति होती है तो इस राज्य में उत्तरायण का त्योहार होता है। केरल है, यूपी है, गुजरात है, झारखंड है। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं कि सर 14 जनवरी को मकर संक्रांति के दिन सूर्य उत्तरायण होते हैं और ये हमारे गुजरात में आपको देखने को मिलेगा। गुजरात सही उत्तर है। यहाँ पर कथक, कथकली, कुचिपुड़ी और सात्रिया ये क्लासिकल डांस दिए हैं और इनके स्टेट दिए हैं राजस्थान, यूपी, आंध्र प्रदेश, केरल, है ना। आपको यहाँ पर बताना है कि इनमें से सही एक्चुअल में मैचिंग किनकी है या किसकी है। तीन की केवल है, एक और दो की है, दो और तीन की है, या सभी सही मिले हुए हैं, ये आपको बताना है। बहुत बढ़िया। <clears throat> तो दोस्तों अगर हम यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, Kathak is a folk dance of UP, Uttar Pradesh का फोक डांस है कौन सा? कथक। कथकली की अगर हम लोग बात करें तो कथकली हमारे कहाँ का है? केरल का फोक डांस है। तो भैया ये हो गया केरल होना चाहिए यहाँ पे। अगर हम कुचिपुड़ी की बात करते हैं तो ये आंध्र प्रदेश का है और सात्रिया डांस की बात करें तो ये हमारे बिल्कुल आसाम का है। तो यहाँ पर सही जवाब है केवल आंध्र प्रदेश। यहाँ पर ओनली तीन जितने लोग बोल रहे हैं उनका जवाब सही है, बाकी लोग यहाँ पे देख लीजिएगा। कैलाशनाथ टेम्पल, सीतानावा सीता नावा वसल केव्स, अर्नामलाई केव्स, इनमें से हमारे मुरनाल पेंटिंग्स के लिए कौन सी फेमस है? मुरनाल पेंटिंग के लिए कौन सी फेमस है? तो हमारे पास ऑप्शन है केवल एक, एक और दो दोनों है, एक दो तीन तीनों है, या इनमें से कोई नहीं। कुछ और लग रहा है वो भी आप बता सकते हैं। चलिए तो यहाँ पर हमारे आ, मुरनाल पेंटिंग्स के लिए जो फेमस है ये तीनों की तीनों है, तीनों की तीनों हमारी जो केव्स हैं ये मुरनाल पेंटिंग के लिए फेमस है। एक इजी सा क्वेश्चन आ गया, कंबाला जो दौड़ है ये कौन से राज्य की पारंपरिक दौड़ है? कंबाला दौड़ तेलंगाना है, केरल है, तमिलनाडु है, कर्नाटक है। कंबाला जो दौड़ है ये कौन से राज्य में होती है? तो दोस्तों याद रखिएगा कंबाला और जलीकट्टू, जलीकट्टू और कंबाला ये दोनों हमारे लिए बड़ी महत्वपूर्ण है, है ना। तो कंबाला जो है ये कर्नाटक में होती है, जलीकट्टू तमिलनाडु में होती है। ये हमारे बुल की दौड़ है और ये हमारे भैंसों की दौड़ है, बुफेलोज की दौड़ है। ठीक है, कर्नाटक यहाँ पे टिक करते हैं। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन कालिदास का एक प्रसिद्ध नाटक है? प्रसिद्ध नाटक का नाम आपको बताना है। सौंदर्य नंदन है, मक्षिकटिकम है, आ, हमारा है विक्रमा विक्रमोर्वशीयम और मालिका अग्निमित्रम है, मुद्रा राक्षस और देव चंद्रगुप्ता है। कालिदास शेक्सपियर ऑफ इंडिया, बहुत सारी इन्होंने रचनाएं लिखी, अभिज्ञान शकुंतलम, रघुवंशम, है ना, मेघदूत, ऋतु संहार। उसके अलावा अगर देखेंगे तो विक्रमादित्य के शासनकाल में थे तो विक्रमो शीर्षम और मलिवका अग्निमित्रम, ये नाटक लिखा इन्होंने। यहाँ पर तीन number is absolutely correct answer, तीन नंबर सही जवाब है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इनमें से कौन सा नृत्य रूप कामत समुदाय के लोगों के द्वारा किया जाता है बाबा रामदेव के सामने? ये रामदेव आप वाले नहीं है, तो बताइए भैया, मोरिया है, घूमर है, कच्ची घोड़ी है या तेरह ताली है? कौन सा डांस यहाँ पर हमारे कौन से, हाँ, कामत कम्युनिटी के द्वारा किया जाता है? जल्दी से जवाब देना है। <clears throat> चलिए, यहाँ पर सभी लोग जवाब दे रहे हैं कि सर सही उत्तर होना चाहिए। जितने लोग बोल रहे हैं सर राजस्थान में हमारा यह डांस किया जाता है और इस डांस का नाम है तेरह ताली। तेरह ताली डांस एमटीएस के एग्जाम में पूछा गया था अभी रिसेंट कि तेरह ताली डांस कहाँ पर होता है, तो ये राजस्थान का डांस है और ये हमारे कॉमन समुदाय के द्वारा किया जाता है। मकर विलकक्कू ये इनमें से किस राज्य में मकर संक्रांति के दिन आयोजित किया जाता है? देखिए नाम से थोड़ा सा पिक करने की कोशिश करिए। मकर विलकक्कू उड़ीसा में, कर्नाटक, केरल या तमिलनाडु, क्या यहाँ पर लग रहा है? मकर संक्रांति एक ऐसा फेस्टिवल जहां पर हिंदुस्तान में अलग अलग जगहों पे अलग अलग त्योहार सेलिब्रेट किए जाते हैं। तो मकर विलकक्कू जो है ये केरल में आपको होता हुआ दिखाई देगा। केरल यहाँ पे सही जवाब है। तमिलनाडु में मकर संक्रांति के समय पोंगल होता है। पोंगल जो है मकर संक्रांति के दिन के समय होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर मकर विलकक्कू केरल में होता है। तो केरल में ओणम कब होता है? ओणम केरल का एक डांस हमारा बोल सकते त्योहार है। ये रक्षाबंधन जब हमारे नॉर्थ इंडिया में होता है तब ये हमारा त्योहार ओणम मनाया जाता है। हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है। भोगिया महोत्सव का संबंध किस जनजाति से है? भोगिया महोत्सव का संबंध गोड़ से है, कोरावा से है, अगारिया से या भील जनजाति है। बहुत इंपॉर्टेंट, सारे के सारे इंपॉर्टेंट है और ये नंबर बढ़ाने वाले क्वेश्चन है। तो भोगरिया जो महोत्सव है ये आपका देखने को मिलेगा जिस जनजाति के द्वारा, ये भील जनजाति के लोग मध्य प्रदेश में इस महोत्सव का हमारे संचालन करते हैं। इनमें से कौन सा चित्रकार अलवर चित्रकला शैली का है? रामजी दास है, बक्सा राम है, जमुना दास है या नंद राम है? अलवर जन, अलवर स्कूल ऑफ पेंटिंग से कौन सा इनमें से संबंधित है? तो अलवर आप सभी ने सुना होगा, हमारे कहाँ पर, राजस्थान में है और यहाँ पर रामजी दास जो है सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको बताना है, इनमें से किस राज्य में भित्ति चित्र, जिसको हम लोग फ्रेस्को पेंटिंग बोलते हैं, ये देखने को मिलेगा? भित्ति चित्र कहाँ पर देखने को मिलेगा? कर्नाटक, नागालैंड, हरियाणा या महाराष्ट्र? जल्दी से बताइए हमारे यहाँ पर जो फ्रेस्को पेंटिंग है ये कहाँ पर, कौन से राज्य में देखने को मिलेगी? वापस से देखो, एक एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट और सबसे इंपॉर्टेंट, ये आपको खास बनाने वाला है <laughs> खास बनाने वाला है आपको। तो दोस्तों जो हमारे फेक्रो पेंटिंग है ये आपको हरियाणा में देखने को मिलेगी, हरियाणा में ये बेसिकली देखने को मिलेगी। जो हमारी वर्ली पेंटिंग है, वर्ली पेंटिंग ये हमारे कहां पर देखने को मिलती है? महाराष्ट्र में देखने को मिलती है, ठीक है ना। चलिए आगे तो चलते हैं। शंकुभरी मेला इनमें से किस जिले में लगता है? वापस से इंपॉर्टेंट है, ये हमारे एग्जाम में पूछा गया है और वापस से पूछा जाएगा। शाकंभरी मेला जो है ये कौन से राज्य में लगता है? बहुत बढ़िया। और इसका उद्घाटन हमारे राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री के द्वारा किया जाता है। बेटा ये कहाँ पर लगेगा? तो ये हमारे उत्तर प्रदेश के कहाँ पर? सहारनपुर में लगेगा। सहारनपुर बिल्कुल लगा हुआ है पंजाब से। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा संगीत भारत के लिए स्वदेशी था? Which of the following music was indigenous to India? Hindustani है, कर्नाट कर्नाटिक है, बोथ है या इनमें से कोई नहीं? हिंदुस्तान में ही इनका उद्गम हुआ है संगीत का। यहाँ पर जनता बोली है सर हमारे यहाँ पर जो इंडिजीनियस संगीत है वो है कर्नाटकिक म्यूजिक या कर्नाटक संगीत। यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा, ये हिंदुस्तान में इसका उद्गम हुआ है। प्रसिद्ध आदिवासी मेला जिसको हम लोग बड़ेश्वर का मेला बोलते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ेश्वर का मेला ये हमारे राजस्थान के किस जिले में लगता है? बांसवाड़ा है, डूंगरपुर है, उदयपुर है या बारन है? बाड़ेश्वर का मेला, चलिए गेस करिए, मुझे मालूम है नहीं पता लेकिन गेस कर सकते हैं आप लोग क्या होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही जवाब है बाड़ेश्वर का मेला डूंगरपुर में आपका लगता है, डूंगरपुर में बाड़ेश्वर का मेला, ये एक राजस्थान का है। अंकोर वाट का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ पे है? दोस्तों ये सब जवाब सब लोग जानते होंगे, थाईलैंड, चाइना, हमारा इंडिया है या कंबोडिया है। अंकोर वाट का मंदिर काफी ज्यादा प्रसिद्ध है और हमारे बहुत सारे एग्जाम में किसी ना किसी सेट में ये पूछ लेता है, लेकिन ये ज्यादातर लोगों को पता है कि सर ये जो है हमारे कंबोडिया में होना चाहिए, तो Cambodia is right answer. Angkor Wat का मंदिर कंबोडिया में है। राजस्थान शैली की पेंटिंग चोरा पंचासिका इस शैली ये किससे मिलती जुलती है? चोरा पंचासिका जो है मेवाड़ शैली से, किशनगढ़ से, जोधपुर शैली से, बीकानेर शैली से। तो यहाँ पर आपको चौर पंचासिका जो शैली है ये किससे मिलती है, जवाब देना है। <coughs> तो यहाँ पर जनता बोली है सर चौर पंचासिका जो शैली है ये हमारे मेवाड़ से, मेवाड़ी शैली से मिलती है, तो यहाँ पर ये टिक करना है, सही जवाब हो जाएगा। अभी आपको बताना कि हमारे जो चित्तौड़ का विजय स्तंभ है, जिसको आप लोग कीर्ति स्तंभ बोलते हो, इसको किसने बनवाया था? राणा प्रताप, राणा सांगा, राणा कुंभा और बम्पा रावल। खिलजियों से वापस से चित्तौड़ को आजाद कराने के बाद ये विजय स्तंभ का निर्माण कराया गया। मोहम्मद आ, हमारे जो अलाउद्दीन खिलजी थे उनके उनके मृत्यु के बाद वापस से ये जो है चित्तौड़ का साम्राज्य वापस से ले लिया गया था और इस किले का निर्माण कराया राणा कुंभा ने। राणा कुंभा जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है। इनमें से इनमें से कौन सा ऐसा हमारा है जो ये तो सभी को पता होगा, झांझर। हजारा राम मंदिर किस राज्य में स्थित है? जो हजारा राम का टेम्पल है वो कौन से राज्य में आपको देखने को मिलेगा? अवध है, ट्रावणकोर है, विजयनगर है या अहोम है? हमारा जो हजारा राम का मंदिर है ये कहाँ पर देखने को मिलेगा? बहुत बढ़िया बच्चों, सभी बच्चे यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, सबसे अच्छी चीज ये। तो हजारा राम का जो टेम्पल है ये हमारे विजयनगर साम्राज्य में आपका स्थित है। विजयनगर साम्राज्य, राजा कृष्णदेव राय ने इस मंदिर का निर्माण किया, विजयनगर का है ये। आपको बताना है आ, गोम बेताया है ना, जो हमारे कल्चर हिस्ट्री ऑफ इंडिया से जुड़ा हुआ टर्म है, है ना, गोम बटाया, बाबा कुथु, के थऊ, ये किससे संबंधित है, क्या चीज है ये? तो ये हमारे dance form of South India है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ट्राइबल लैंग्वेजेस है या पपेट शो है। देख लीजिएगा एक बार फिर से, गोमयाटा, पावा केथु, के, के थुई, ये सभी क्या है? तो यहाँ पर दोस्तों ये सारे के सारे पेपेट शो हैं, ये हमारे कठपुतली का तमाशा है जिनको हम अलग अलग नामों से जानते हैं। अगला क्वेश्चन है पुष्कर का मेला। इजी क्वेश्चन है, पुष्कर का मेला किस कहाँ पे आयोजित किया जाता है? अजमेर है, जयपुर है, जोधपुर है या उदयपुर है? दोस्तों मैं तुम लोगों को ऐसे क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूँ कि तुम लोगों को आदत रहे भैया एग्जाम में जो है ना वो ऐसे उटपटांग के क्वेश्चन आने वाले हैं, तो तुमको एक सडन शॉक नहीं लगेगा, अरे ये कैसा क्वेश्चन आ गया। तो आप लोगों को इसलिए क्वेश्चन कराया जा रहा है। यहाँ पे अजमेर में पुष्कर का मेला रखता है जो कि हमारा वर्ल्ड फेमस है। हमारा जो है मिनिएचर पेंटिंग्स, लघु चित्रकला की शुरुआत किसने की थी? बाबर ने, हुमायूं, औरंगजेब या जहांगीर? मिनिएचर पेंटिंग की शुरुआत किसने की थी? <clears throat> तो यहाँ पर जनता बोले सर मिनिएचर जो पेंटिंग है ये हमारे हुमायूं ने इसकी शुरुआत की थी। बहुत सारे लोग जहांगीर बोले होंगे, तो यहाँ पर आप हुमायूं के ऊपर टिक करिएगा। अगला क्वेश्चन है पातालेश्वर जो टेम्पल है ये कहाँ पर स्थित है? पातालेश्वर टेम्पल मध्य प्रदेश के कहाँ पर है? अमरकंटक में, मानधाता में, नेमावर में या तिराही में? मध्य प्रदेश के कौन सी जगह पर स्थित है ये पातेश्वर का टेम्पल? तो यहाँ पर जनता बोली है सर पातालेश्वर का जो टेम्पल है ये अमरकंटक, जहां से नर्मदा नदी निकलती है, वहां पर आपको ये देखने को मिलेगा पातालेश्वर का टेम्पल। कुंभ मेला और अर्ध कुंभ मेला ये हर किस वर्ष में आयोजित किए जाते हैं? बारहवें और छठवें, दसवें और पांचवें, आठवें और चौथे या छठवें और तीसरे? दोस्तों जो हमारा कुंभ का मेला है ये बृहस्पति ग्रह जब हमारे सूर्य के चारों तरफ अपना चक्कर पूरा लगा लेता है, जिसको आप लोग अंग्रेजी में जुपिटर बोलते हो, जुपिटर जब अपने पृथ्वी के चारों, सूर्य के चारों तरफ एक चक्कर लगा लेता है एक साल में, तो इसको हम लोग कुंभ मेला बोलते हैं। और इसका समय लगता है ग्यारह दशमलव नौ हमारे साल का। पृथ्वी के एक साल से बारह गुना ज्यादा जुपिटर को समय लगता है सूर्य के चारों तरफ घूमने का। तो बारह साल और आधा छह साल में लगता है कुंभ और अर्ध कुंभ मेला। बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। कौन सी अवधी भाषा में लिखा गया है? अवधी भाषा में लिखा गया रामचरितमानस, राजतरंगिणी है, हर्ष चरित्र है, या ये सभी के सभी अवधी भाषा में लिखे गए हैं? बताइए भाई साहब यहाँ पर क्या होना चाहिए? तो बच्चे यहाँ पर बोले सर हमारा फेवरेट ऑप्शन दिखाई दे रहा है ऑल ऑफ एबव, मतलब सभी के सभी अवधी भाषा में लिखे गए हैं, ऐसा लोगों को लग रहा है।
<clears throat> तो यहाँ पर जो सही जवाब है रामचरितमानस अवधि में लिखा गया है, बाकी के ये सारे के सारे संस्कृत भाषा में है। ये राजतरंगिणी कल्हण ने लिखा है, कल्हण ने, याद रखिएगा, और बाण भट्ट ने जो है हर्षचरित को लिखा है। ये दोनों के दोनों जो है हमारे कौन सी भाषा में, संस्कृत भाषा में। इनमें से कौन सा नृत्य केरल के देवादासी के नृत्य तेवी टिकसी अट्टम से विकसित हुआ है? देवी तेवी तेवटी कसी अट्टम से मोहिनी अट्टम, कथक, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी। केरल जो कि हमारे बहुत सारी कल्चर का समागम है, यहाँ पर एक डांस होता था तेवेटी कसी डांस, जो कि हमारे जिससे जो उद्गम हुआ है वो है हमारा मोहिनी अट्टम। तो मोहिनी अट्टम इससे उद्गम हुआ है, केरल का ही डांस है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे कुछ दिए गए हैं, हमारे कोड दिए गए हैं और ये स्टेट दिए गए हैं। अब आपको यहाँ पर मैच करना है। पोचमपल्ली, ब्रोकेडे हमारा कांजीवरम है और फुलकारी है, मतलब ये सारे के सारे फैब्रिक्स हैं, फैब्रिक है, एक तरीके की कढ़ाई है। अब आपको यहाँ पर बताना है ये कहाँ कहाँ से संबंधित है। पोचमपल्ली ब्रोकेडे है, कांजीवरम है, फुलकारी है, पंजाब, तमिलनाडु, बनारस और आंध्र प्रदेश। अगर आप इसका इसको अच्छे से जानते होंगे, बहुत बार ये एग्जाम में पूछा आता है। चलिए, तो यहाँ पर ये सब ज्योग्राफिकल इंडिकेट इंडिकेशन भी बन जाती हैं और यहाँ पर जो सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है सबसे पहले पोचमपल्ली हमारे आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में होती है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, ये हमारा ब्रोकेडे जो है ये हमारे कहाँ पर वाराणसी में होती है। कांजीवरम जो है ये हमारे तमिलनाडु की फेमस फैब्रिक है और फुलकारी पंजाब की है। तो ये हमको याद रखना है, बहुत बार ये एग्जाम में अलग अलग तरीके से पूछी गई है। कांजीवरम कहाँ की बेटा? तमिलनाडु की है ना, और हमारी जो ब्रोकेडे है ये बनारस से संबंधित है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। इनमें से किस पैलेस को हम लोग पैलेस ऑफ विंडो बोलते हैं, है ना? ताजमहल है, लेह पैलेस है, विक्टोरिया महल है या हवा महल है। कई सारी खिड़कियां हैं यहाँ पर और इतनी हवा आती है कि इसको हम लोग हवा महल, विक्टोरिया पैलेस, लेह महल या ताजमहल बोलेंगे। तो सभी लोग बोल रहे हैं कि सर ये हमारा जयपुर का हवा महल है। सवाई जयसिंह सेकंड ने इसको 1799 में बनवाया था। खूब हवा आती है, चारों तरफ खिड़कियां ही खिड़कियां हैं, तो यहाँ पर वेंटिलेशन का बहुत बढ़िया है। बिहार के सासाराम में आप किसका मकबरा या किसका टॉम देखेंगे? यहाँ पे इब्राहिम लोदी है, हुमायूं है, बाबर या शेरशाह सूरी है। किसका हमारा ऐतिहासिक मकबरा हमारे सासाराम में है? तो बेटा झील के बीच में बनाया गया ये मकबरा है और ये जो मकबरा है ये हमारे जिस शासक का है उनका नाम है हमारे शेरशाह सूरी। तो शेरशाह सूरी का मकबरा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। मधुबनी पेंटिंग बिहार, तंजावर की पेंटिंग तमिलनाडु, बानी थानी की पेंटिंग राजस्थान में, वर्ली की पेंटिंग उड़ीसा में।
आपको बताना है कि कौन सा भैया गलत है, कौन सा जो है वो गलत है। और अभी जो लोग शुरू से वीडियो देख रहे होंगे उन्होंने पिक भी कर लिया होगा। एक और तीन गलत है, दो और चार गलत है, केवल दो गलत है या केवल चार गलत है। तो यहाँ पर जनता ने बोला सर मधुबनी की पेंटिंग तो हम लोग बचपन से देखते आ रहे हैं कि बिहार में होती है, तंजावुर भी तमिलनाडु में लग रहा है। अब भैया यहाँ पर बसता है वर्ली पेंटिंग जो कि महाराष्ट्र में हमने पढ़ी थी, और यहाँ पर उड़ीसा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर महाराष्ट्र में यहाँ पे कर देता हूँ और जवाब सही हो जाता, लेकिन चार गलत है, हमने यहाँ पे ठीक कर दिया। इनमें से कौन सा आभूषण पुरुषों के द्वारा पहना जाता है? तंगरी है, अंत है, बजता है या मुरकिया है? कौन सा है जो पुरुष पहनते हैं? यार ये जवाब तो क्वेश्चन तो काफी ज्यादा कठिन लग रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम सही जवाब की बात करेंगे तो मुर्किया जो है ये पुरुषों के द्वारा पहना जाने वाला आभूषण है जो राजस्थान के पुरुष पहनते हैं अपने पैरों में मोटा सा कड़ा। इनमें से हिंदुस्तान के क्लासिकल डांस को चुनिए। सबसे पहला है कथक, भरतनाट्यम, ओडिसी या मणिपुरी। एक और तीन है, दो और चार है, एक दो तीन चार तीनों है, या एक दो और चार है। क्या होना चाहिए दोस्तों? यहाँ पे पूछा क्लासिकल डांस कौन से हैं, तो दोस्तों हमने देखा कि हमारे यहाँ पर आठ क्लासिकल डांस जो है वो बेसिकली कथक, भरतनाट्यम, ओडिसी, मणिपुरी, सात्रिया, कुचिपुड़ी, उसके बाद से हमारे कथकली और हमारा कौन सा भरतनाट्यम। तो ये हमारे सारे के सारे हैं, तो यहाँ पर सारे के सारे के ऊपर टिक करना है, नंबर मिल जाएगा। एम एस राजाराम प्लेज, इनमें से एम एस राजाराम जो है ये कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? वायलिन है, सितार है, सारंगी है या बांसुरी है? क्या होना चाहिए दोस्तों सही उत्तर? तो बेटा यहाँ पर वाद्य यंत्र से याद आया शिव कुमार शर्मा, जिनका 10 मई अभी निधन हुआ है, है ना, दो दिन पहले। शिव कुमार शर्मा जी ये हमारे हम लोगों को छोड़ करके गए हैं। ये एक प्रसिद्ध संतूर वादक थे, भारत में पद्म विभूषण से सम्मानित व्यक्ति शिव कुमार शर्मा जी हैं और ये संतूर बजाते थे। तो हमारे एम राजन जो है ये वालियन बजाते हैं, वालियन बजाते हैं। हमारे यहाँ के जो फ्लूट बजाने वाले एक बहुत बढ़िया है, उनका नाम है हरिप्रसाद चौरसिया। हरिप्रसाद चौरसिया जो है ये हमारे यहाँ पे बांसुरी बजाते हैं। चलिए आगे सब चलते अगला क्वेश्चन आता है, राजस्थान में संगमरमर की मूर्तियों के लिए फेमस जगह कौन सी है? बांसवाड़ा है, उदयपुर है, जयपुर है या कोटा है? संगमरमर मतलब मार्बल्स यहाँ पर काफी ज्यादा में निकलते हैं और यहाँ पर उसकी मूर्तियां बनाई जाती है। बहुत बढ़िया, सभी बच्चे जवाब दे रहे हैं <clears throat> कि सर अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो हमारा जो जयपुर है ये संगमरमर की मूर्तियों के लिए बड़ा फेमस है, उदयपुर झीलों के लिए फेमस है, राजसमंद झील हो, पिचोला झील हो, सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। मधुमती पत्रिका का प्रकाशन इनमें से किस जगह पर होता है? मधुमती पत्रिका राजस्थान संस्कृत एकेडमी है, राजस्थान साहित्य एकेडमी है, राजस्थान हिंदी ग्रंथ एकेडमी है या राजस्थान ब्रजभाषा एकेडमी है। मधुमती पत्रिका पत्रिका का प्रकाशन आप कहां पर देखेंगे? बहुत बढ़िया।
तो दोस्तों मधुमती जो है ये राजस्थान में हमारे साहित्य अकेडमी उदयपुर के द्वारा निकाला जाता है, याद रखिएगा। अब आपके सामने यहाँ पर फेस्टिवल ऑर्गेनाइज्ड इन राजस्थान की कौन सा पहले होता है, फिर कौन सा, फिर कौन सा आपको अरेंज करना है। पुष्कर का मेला, दशहरा का फेस्टिवल, एलिफेंट फेस्टिवल और कैमल फेस्टिवल। ये देखिए अजमेर, कोटा, जयपुर और बीकानेर में अरेंज करिए कि पहले कौन सा आता है, फिर कौन सा, फिर कौन सा और लास्ट में कौन सा आता है। सभी बच्चे जवाब देंगे यहाँ पे। चलिए तो आज हमारे यहाँ पे राजस्थान के ये मेले हैं। पहले तो आपको ये याद रखना है कि ये कहाँ कौन कौन से मेले यहाँ पर सेलिब्रेट होते हैं जो आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे तो हमारा कैमल फेस्टिवल आता है, आपने देखा था जनवरी और फरवरी में। फिर उसके बाद से एलिमेंट फेस्टिवल आता है, जयपुर में आता है। दशहरा का फेस्टिवल और साल के अंत में पुष्कर का मेला लगता है। ये सही क्रम है, साल के बिल्कुल अंत में पुष्कर का मेला होता है, तो ये सही क्रम है हमारे यहाँ पे। राजस्थान का फसल ना डांस कौन सा है, हार्वेस्टिंग डांस कौन सा, बम है, चक्री है, कालबेलिया है या घूमर है? राजस्थान का फसल डांस कौन सा है? सारे बच्चे पिक कर रहे हैं, सबसे अच्छी बात है कि सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं। <clears throat> यहाँ पर जनता बोली है सर यहाँ पर जो हमारा फसल डांस है राजस्थान का ये होना चाहिए। जितने बच्चे बोले हैं सर हमारा जो बम है ये फसल डांस है। दोस्तों जो कालबेलिया डांस है इसको 2010 में जो है यूनेस्को ने अपना इंटेंगिबल हेरिटेज साइट में शामिल कर लिया था, मतलब एक साहित्य कल्चर में यूनेस्को ने शामिल कर लिया था। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है। अभी तक हिंदुस्तान में 40 यूनेस्को हेरिटेज साइट हो चुकी हैं। अली ए लियांग एक बसंत त्योहार किस राज्य से संबंधित है? अली ए लियांग ये एक हमारा स्प्रिंग फेस्टिवल है, ये कहाँ पर होगा? बिहार में, सिक्किम में, असम या उड़ीसा? जरा सोच के अच्छे से जवाब दीजिए, देखें कितने लोग जवाब देने वाले हैं। बहुत बढ़िया, सभी के सभी बच्चे यहाँ पर पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जवाब दे रहे हैं और यहाँ पर बच्चा बोला है ऐसा सही उत्तर होना चाहिए। <clears throat> यहाँ पर जनता बोली है सर सही उत्तर होना चाहिए आसाम का ये त्योहार है अली एलियांग, ये एक स्प्रिंग सीजन है जो आसाम में हमको देखने को मिलता है। तो जितने लोग यहाँ पर आसाम बोल रहे हैं उन बच्चों को यहाँ पर नंबर मिलता हुआ दिख रहा है। इनमें से किस राज्य की आधिकारिक भाषा उर्दू नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा राज्य है जहां की आधिकारिक भाषा उर्दू नहीं है? यह प्रश्न पूछा गया, जरा बताइए जल्दी से। चलिए यहाँ पर जनता ने बताना शुरू कर दिया है <coughs> कि भैया हमारे यहाँ पर पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, यहाँ पर जो दूसरी भाषा है ये उर्दू है, लेकिन तेलंगाना की जो हमारी आधिकारिक भाषा है वो कन्नड़ है और फिर उसके बाद से हिंदी है। तो कर्नाटक यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। तो कर्नाटक के ऊपर आप यहाँ पर टिक कर सकते हैं, कन्नड़ यहाँ की ऑफिशियल लैंग्वेज है। भवई कालबेलिया ये हमारे जो है कहाँ के ऑफिशियल डांस हैं? आसाम, राजस्थान, पंजाब या हरियाणा? इजी क्वेश्चन है, सभी बच्चे इसको बना भी रहे हैं। सर यहाँ पर सही जवाब होना चाहिए राजस्थान, भवई हो गया या हमारा पंजाब हो गया, ये सभी के सभी हमारे बिल्कुल भवई और कालबेलिया जो है ये राजस्थान के, लेकिन यहाँ पर हरियाणा, ठीक है। तो उत्पत्ति का श्रेय किस राज्य को जाता है, ये प्रश्न पूछा गया था। तो इनका ओरिजिन जो है ये हरियाणा में जाता है। ये प्रश्न को जरा देख लेते हैं। ये डांस जो है वो राजस्थान में होते हैं, कालबेलिया डांस, लेकिन भवई डांस ये हरियाणा का है और ये कालबेलिया का भी उत्पन्न यहीं पे हुआ था, लेकिन ये राजस्थान में ज्यादा फला फूला, कोई बात नहीं है। महाबलीपुरम का भव्य गुफा मंदिर का निर्माण किसने कराया था? महाबलीपुरम का जो रथ टेम्पल है उसका निर्माण महाराणा प्रताप, नरसिंह वर्मन, अकबर ने या अशोक ने? तो याद रखिएगा महाबलीपुरम जो है ये हमारा फेमस किस लिए, ये फेमस है हमारे आ, आ, पल्लवों की द्वारा बनाए गए राजधानी से। पल्लव वंश के जो हमारे राजा थे उन्होंने इनका निर्माण कराया था और यहाँ पर नाम आ जाता है नरसिंह वर्मन का। नरसिंह वर्मन ने इनको सात से आठवीं शताब्दी के बीच में बनवाया था। सही जवाब है। तो ये पल्लव वंश के राजा थे Narasimha Varman. Divaso is celebrated by the Dhodiya and Warli tribes. जो दिवासो है ये ढोडिया और वर्ली जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है। ये बेसिकली कहाँ पर पाए जाएंगी? राधा नगर एंड हवेली है, लक्षद्वीप है, पुंडीचेरी है, अंडमान है, निकोबार है। जल्दी से बताइए क्या होना चाहिए सही उत्तर। आ, तो जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर अगर आप यहाँ पर देखेंगे सही जवाब, तो यहाँ पे सही जवाब है हमारा दादरा नगर एंड हवेली, जो कि हमारे बिल्कुल महाराष्ट्र से लगा हुआ है, वहां पर ये दिवासो फेस्टिवल मनाया जाता है। सही जवाब है आपका option number one. Option number एक की तरफ हमें टिक करना है। यहाँ पे एक डांस है जिसका नाम है मरुनी। मरुनी जो डांस है ये कब हमारा होता है? शादियों में, अंत्येष्टि में, होली में या दशहरा में? मरुनी, यार नाम से तो मुझे लग रहा है कि यार ये फ्यूनरल्स में होना चाहिए। क्या लगता है तुम लोगों को, क्या लग रहा है दोस्तों यहाँ पे सही जवाब क्या है? मरुनी डांस कब होना चाहिए? तो जनता ने यहाँ पर जवाब देना भी शुरू कर दिया है कि सर मरुनी डांस जो है ये लोगों को भी लग रहा है कि सर ये हमारा अंत्येष्टि में होता है, लेकिन दोस्तों अगर हम यहाँ पे सही जवाब की बात करें तो मरुनी डांस जो है ये वेडिंग सीजन्स में होता है, शादियों में होता है। चिताया जाता है कि भैया आगे की जिंदगी जो है वो मरूनी होने वाली है, तो वेडिंग्स में होता है, फ्यूनरल्स नहीं होना चाहिए। उस कला को हम क्या कहते हैं जो कपड़े में टांके लगा करके बनाई जाती है? कपड़े में टांके लगा करके जो बनाई जाती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? तो सकली कला है, टिकुली कला है, मिथिला कला है या सुजनी कढ़ाई है? बताइए। कपड़े में जो है वो हम लोग पीस ऑफ क्लॉथ का टांका स्टिच लगाते हैं और फिर करते हैं। यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर ये जो है हमारे, हाँ ये जो है हमारे जो है सुजनी कढ़ाई के नाम से जानी जाती है। सुजनी कढ़ाई इज राइट आंसर है ना, सुजनी एम्ब्रॉयडरी सही जवाब है। इनमें से कौन एक बांसुरी वादक है? बांसुरी कौन बजाते हैं? तरुण भट्टाचार्य है, रघुनाथ सेठ है, अली अकबर है या विलायत खान है, जो बांसुरी बजाने के लिए फेमस है और बहुत बार यहाँ पर एग्जाम में प्रश्न भी पूछा जाता है। बहुत बढ़िया, तो सभी बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं। सर हमारे यहाँ पर जिनका जन्म ग्वालियर में हुआ था 1931 में, 1931 में इनका जन्म ग्वालियर में हुआ था और यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएंगे रघुनाथ सेठ, लेकिन सबसे अच्छे हरिप्रसाद चौरसिया।
कैलाश मंदिर किस स्थान पर आपको देखने को मिलेगा? प्रसिद्ध कैलाश मंदिर महाराष्ट्र में, असम, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश। प्रसिद्ध कैलाश मंदिर जो है ये आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? <clears throat> यहाँ पे जनता बोली है सर कैलाश मंदिर की अगर आप बात करेंगे तो ये हमारे एलोरा में गुफा नंबर 16, केव नंबर जो है 16, कहाँ पर? एलोरा केव्स। अजंता अलग है, एलोरा अलग है। और एलोरा केव्स बेटा कहाँ पर है? ये हमें महाराष्ट्र के औरंगाबाद में देखने को मिलेगी। महाराष्ट्र के कहाँ पर? औरंगाबाद में आपको देखने को मिलेगी। तो ये सही जवाब हो जाएगा। सालार जंग संग्रहालय इनमें से किस शहर में आपको देखने को मिलेगा? सालार जंग संग्रहालय हैदराबाद, कलकत्ता, इलाहाबाद या हमारा नई दिल्ली। सालार जंग या <clears throat> कहाँ पर आपका स्थित है? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना शुरू कर दिया है सर यहाँ पे जो सही उत्तर होना चाहिए <clears throat> कौन सा? तो हैदराबाद। बहुत सारे लोग बता रहे हैं sir Hyderabad is right answer. यहाँ पे हैदराबाद सही जवाब है। तो यहाँ पे हैदराबाद सही है। कोलकाता में इंडियन म्यूजियम पाया जाता है जो कि पूरे इंडिया का सबसे बड़ा इंडियन म्यूजियम, पूरे इंडिया का सबसे बड़ा संग्रहालय सालार जंग हमारे हैदराबाद में। भूटान की आधिकारिक भाषा क्या है? जोखा है, गोरखा है, मेडारिन है या असमिया है? भूटान कहा जाता है कि सबसे गरीब देशों में इसका नाम शुमार किया जाता है। कैपिटल यहाँ की थिम्पू है, यहाँ पर करेंसी नगल तरम चलती है और यहाँ की आधिकारिक भाषा जो है वो है हमारे कौन सी? That was Dzongkha. Dzongkha यहाँ की आधिकारिक भाषा है, थिम्पू यहाँ की कैपिटल है। रुक्मणी देवी अंडाल ये हमारे कौन से नृत्य से संबंधित है? भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथकली या ओडिसी। काफी फेमस पर्सनालिटी है रुक्मणी देवी जी, ये कौन सा डांस करती है? <clears throat> बहुत बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पर जवाब देते हुए दिखाई दे रहे हैं कि सर रुक्मणी देवी जी जो कि हमारे कई सारे कई सारे जो है वो एग्जाम में पूछा गया है, ये हमारे भरतनाट्यम से संबंधित है, तमिलनाडु का फेमस फोक डांस है। उत्तर में भारत के चार धामों की यात्रा का हिस्सा कौन सा नहीं बन पाता है? जो हमारे नॉर्थ में चार धाम है उसमें से कौन सा नहीं है? केदारनाथ, बद्रीनाथ, वैष्णो देवी या हमारे गंगोत्री। तो हमारे उत्तराखंड के चार धाम जिनको अभी जिनको बंद कर दिया जाता है, बरसात का सीजन आता है तो उनको बंद कर दिया जाता है क्योंकि लैंड स्लाइडिंग बहुत होती है। इनमें से कौन सा नहीं है? बहुत बढ़िया, तो जनता ने यहाँ पर जवाब देना शुरू कर दिया है सर बद्रीनाथ, केदारनाथ, गंगोत्री और यमुनोत्री, ये चार धाम है। वैष्णो देवी को यहाँ पर शामिल नहीं किया गया है, लेकिन वैष्णो देवी जी जो है यहाँ पर जब जिक्र हो रहा है माँ का तो एक यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना बता देते हैं। वाटर मैनेजमेंट के लिए वैष्णो देवी साइन बोर्ड को बेस्ट अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ये भी हमको याद रखना है। बमियाना का बुद्ध का जो हमारा स्टैचू है जिसको आतंकवादियों ने नस्तो नाबूद करने की कोशिश की थी, ये कहाँ पे है? भारत, नेपाल, अफगानिस्तान या चाइना? तो बमियाना का जो हमारा बुद्ध का स्टैचू है ये सबसे बड़ा स्टैचू हुआ करता था, लेकिन आतंकवादियों ने इसको उड़ाने की कोशिश की थी। तो जैसे यहाँ पर बात आती है, हाँ ना, 2001 में तालिबान ने इसको नष्ट करने की कोशिश की थी 2001 में, और ये अफगानिस्तान में आ जाएगा। तो तालिबान वापस से अफगानिस्तान में अपना वर्चस्व बना चुका है।
कालीघाट पटकला ये किस राज्य की लोक चित्रकला है? कालीघाट पटकला वेस्टर्न घाट है, बिहार है, गुजरात है या केरला है? बहुत बढ़िया बच्चों, सभी बच्चे यहाँ पे जवाब दे रहे हैं सर सही उत्तर होना चाहिए। कालीघाट का जब भी बेटा जिक्र होता है तो हमारे सामने क्या आ जाती है? हाँ <laughs> कालीघाट वेस्ट बंगाल वाले जानते होंगे। कालीघाट जो है ये हमारे प्रसिद्ध काली मंदिर के लिए फेमस है और ये वेस्टर्न घाट वेस्ट बंगाल का हमारा हिस्सा है। इनमें से कौन सा लोक नृत्य उड़ीसा से संबंधित नहीं है? छाऊ है, तमाशा है, मलखब है या इनमें से कोई भी विकल्प सही नहीं है? मतलब ये लोक नृत्य उड़ीसा में नहीं होता है। तो बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं सर उड़ीसा जो कई सारी संभावनाओं से भरा हुआ हमारा राज्य है और यहाँ पर आप देखेंगे जो छाऊ डांस है ये हमारे उड़ीसा से संबंधित है। उड़ीसा से संबंधित पूछा गया था तो उड़ीसा से संबंधित है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर हमारा ये छाऊ डांस उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, झारखंड में होता है। तमाशा महाराष्ट्र में होता है, महाराष्ट्र में ये तमाशा होता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न देख लेते हैं। हवा महल जिसको आपने बताया कि ये हवाओं के लिए बनाया गया था, सवाई जयसिंह ने 1799 में बनाया था। इसके आर्किटेक्ट कौन थे हवा महल के? लाला चंद उस्ताद थे, विद्याधर भट्टाचार्य थे, यूली चौधरी थे या प्रवीण मेहता थे? प्रश्न देखिए, जवाब दीजिए। तो यहाँ पर जनता बोली है सर हवा महल आपने बताया कि सवाई जयसिंह सेकंड ने बनवाया था जयपुर में और ये हमारे लाला चंद उस्ताद ने ये बनाया था। बेटा ये बना कब था? तो आपको याद रखना है 1799 में बन करके तैयार हुआ। ये लाल बलुआ पत्थर का बनाया गया है, ठीक है ना, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। तो 1799 बना हुआ, लाल बलुआ पत्थर का बना हुआ है। गायन की किस शैली में गीत शामिल किए गए जो संत जैसे सिंगाजी, कबीर, मीरा आदियों के द्वारा गाए गए? तो कबीर, मीरा जो है ये कौन से हमारे भक्ति शाखा से थे? निर्गुण भक्ति शाखा, सांझा है, कलित जुर है या रासलीला है? तो बहुत बढ़िया है। यहाँ पे आ, बिल्कुल यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये हमारे आ, जो भक्ति शाखा थी उसको हम निर्गुण और सगुण दो भागों में बांटते हैं। तो निर्गुण भक्ति शाखा के सिंगाजी, कबीर, मीराबाई थी। यहाँ पर निर्गुण भक्ति शाखा के ऊपर टिक करना है। बंदौली, समेला और पांडला ये किस समारोह से जुड़े हुए हैं? बिंदौली, समेला और पांडला जन्म से, हाउस वार्मिंग गृह प्रवेश से, मैरिज से या उपनयन संस्कार? बताइए क्या होना चाहिए, जिसको आप लोग जनेऊ बोलते हैं हिंदी में। <clears throat> बहुत बढ़िया। तो बिदौली, समेला और पंडाल जो है ये सभी के सभी, पांडला जो है ये सभी के सभी हमारे विवाह समारोह हैं, जिसको पाणिग्रह संस्कार भी बोलते हैं। तो दोस्तों हमारे जो वेद हैं उसमें हमारे कितने संस्कार बताए गए हैं बताइए, कितने संस्कारों का जिक्र है हमारे वेदों में? तो 16 संस्कार होते हैं आपके गर्भाधान से लेकर के अंत्येष्टि तक, ये सारे संस्कार होते हैं। उसमें हमारा एक पाणिग्रह संस्कार भी होता है, जिसको कई लोग स्किप कर देते हैं, कहते हैं यार नहीं ये वाला काम जो है नहीं करेंगे। जैसे कि हमारे मोदी जी हो गए, योगी जी हो गए, रामदेव बाबा हो गए, ये सभी लोगों ने ये वाला जो है ना इसको हटा दिया। बाकी के सारे के सारे जो है बाकी के भी कुछ हट जाते हैं, जैसे उपनयन हट जाता है, तो बहुत सारे संस्कार हट जाते हैं।
तो यहाँ पर याद रखिएगा ये मैरिज का टाइप है, बिदौली, समेला एंड पांडला। चलिए आगे तब चलते हैं। पंजाबी साहित्य में अगर हम लोग बात करें तो मुक्त छंद किसने पेश किया है? भाई वीर सिंह है, पूरन सिंह है, अमृता प्रीतम है या धनी राम चरित्रक हैं? तो दोस्तों यहाँ पर पंजाबी साहित्य की अगर बात करें तो मुख्य छंद बनाने वाले पूरन सिंह है, तो पूरन सिंह के ऊपर टिक करना है। इनमें से कौन सा जानवर भारत के राज्य प्रतीक पर नहीं पाया जाता है? मतलब अगर आप सारनाथ का वो अभिलेख देखेंगे जिसको अशोक ने बनवाया था, उसमें कौन सा जानवर नहीं है? हाथी है, टाइगर है, बुल है या हमारा घोड़ा है? कौन सा जानवर नहीं है? बहुत बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पर बता रहे हैं। सर सबसे पहले तो हमारे ये पूरा का पूरा आ, जो आ, वो है वो बौद्ध बौद्ध के जीवन को बताता है। सबसे पहले चार शेर है, तो चार शेर उनके ज्ञान के प्रतीक को बताता है। फिर बुल है, मतलब जो सांड है वो उनके जवानी को बताता है, है ना। फिर उनके घर त्यागने की घटना को, घर त्यागने की घटना को घोड़ा दर्शाता है। एलिफेंट जो है वो उनके बोल सकते हैं कि ज्ञान फैलाने के बारे में बताता है। टाइगर का जिक्र नहीं है, टाइगर को आप लॉयन से रिप्लेस करिए भाई साहब, टाइगर को लॉयन से रिप्लेस करिए तभी काम चलेगा। लॉयन है बेटा, नॉट टाइगर. गलती मत कर देना एग्जाम में, आता हुआ क्वेश्चन गलत हो गया बहुत पीछे जाओगे, इजी क्वेश्चन था वो। उड़ीसा से संबंधित लोकप्रिय नाट्यशाला कौन सी है जो उड़ीसा में होती है? भवई है, गारोदास है, दस्तकिया है या करी है, याला है। अगर वो क्वेश्चन नहीं बना पाओगे, ऐसा क्वेश्चन आएगा तो क्या करोगे? हथियार नहीं डालना है, टिक करके बैटिंग करनी है, दो मिनट पढ़ना है, अगर नहीं आता है तो आगे बढ़ जाना है। चलिए नहीं आता है तो एक बार हम यहाँ पर आपको रिवीजन कराते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दस्तकिया इज राइट आंसर. भवई आप लोगों ने अभी देखा था कि जो भवई है ये हरियाणा में होती है। भवई कहाँ पे होता है? हरियाणा का हमारा एक थिएटर है, नाट्यशाला है। गारोदास, गा से गारोदास, गा से गुजरात हो जाएगा। करिया लाला ये हमारा कहाँ पर होता है? करिया याला जो है ये हिमाचल प्रदेश में होता है, है ना। तो यहाँ पे टिक करना है, जान लीजिए इसके बाहर नहीं जाने वाला है। राजस्थान कबीर यात्रा इनमें से किस किस क्षेत्र से संबंधित है? गायन, पेंटिंग, लेखन, हमारा फॉरेस्टेशन। हमारे जो राजस्थान की कबीर यात्रा है वो किससे संबंधित है? जवाब दीजिए क्या होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर जो सही उत्तर है, हमारे जो राजस्थान की कबीर यात्रा है ये हमारे संबंधित है सिंगिंग से, गायन जितने लोग बोल रहे हैं सही जवाब है, ये हमारे सिंगिंग से संबंधित है। ओरिगेमी पेपर क्राफ्ट किस देश से संबंधित है? ओरिगेमी पेपर क्राफ्ट इटली है, फ्रांस है, फिलीपींस है या जापान है? ओरिगेमी पेपर क्राफ्ट कहाँ से संबंधित है? बहुत सारे बच्चे जवाब दे रहे हैं, कुछ लोग शांति से बैठे हुए हैं। <clears throat> तो जनता यहाँ पर बोली है सर सही जवाब होना चाहिए यहाँ पे जापान से ओरिगेमी पेपर क्राफ्ट। सबसे ज्यादा पेपर जो है फॉर्मेशन हमारे जापान में होते हैं और यहीं से संबंधित है हमारा। अगला प्रश्न है, मणिपुर में गायन, ड्रम और नृत्य किस अनुष्ठान में मनाए जाते हैं? है ना, singing, drumming and dancing of Manipur in which ritual? यह कुड़ियाट्टम है, संग, संकीर्तन है, अनाकिया नाथ भोना है या यक्षगान है? बताइए क्या होना चाहिए।
आ, मुझे लगता है कि अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप इसको नाम देख करके कि मणिपुर में कौन सा हो सकता है यहाँ पर पिक कर सकते हैं। तो लोगों ने यहाँ पर ज्यादातर जनता बोल रही है सर आ, हमारा कई लोगों को लग रहा है सर अनिया का भात भूना होना चाहिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो सही जवाब हो जाएगा संकीर्तन इज राइट आंसर। संकीर्तन जो है यहाँ पर सही जवाब है, है ना, संकीर्तन सही जवाब है। यक्षगान कर्नाटक में होता है, ये आपको याद रखना है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर जम्मू और कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश का लोक नृत्य कौन सा नहीं है? मतलब कश्मीर में नहीं होता है। हफीजा है, धूमल है, डांगो है या राउफ है। जम्मू कश्मीर में नहीं होता है। बढ़िया क्वेश्चन आपके सामने है। यहाँ पर जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया है। <clears throat> ठीक है, यहाँ पर जनता ने फिर से जवाब देना शुरू कर दिया है कि सर जो हमारा डांगी फोक डांस है, डांगी, ये हमारे जिस स्टेट से संबंधित है वो जम्मू कश्मीर के थोड़ा सा नीचे, मतलब हिमाचल प्रदेश से संबंधित है। एचपी का मतलब हिमाचल प्रदेश है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इनमें से कौन सा स्मारक स्थान की जोड़ी सही है? रेड फोर्ट यूपी है, हवा महल पंजाब है, नालंदा असम है, विक्टोरिया मेमोरियल वेस्ट बंगाल है। तो कौन सा स्थान स्मारक जोड़ी सही है? तो यहाँ पर जनता बोली है सर इनमें से जो हमारी जोड़ी सही है वो आपको यहाँ पर पिक करनी है, वो है विक्टोरिया मेमोरियल हमारा West Bengal. Victoria Memorial West Bengal यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं जवाब उनका सही है, चार नंबर इज राइट आंसर। किस राज्य की जनजाति का त्योहार सरहुल है? सरहुल जो है ये कौन सी जनजाति के लोग करते हैं? उरांव, गोंड, प्रधान या कांवर। तो सरहुल ये हमारे झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में किया जाता है। ये दो समुदायों के द्वारा बेसिकली डांस किया जाता है, एक हमारा उरांव जनजाति है और एक भील जनजाति है। तो उरांव के ऊपर टिक करना, नंबर मिल जाएगा। सात्रिया कहाँ पर डांस होता है? नागालैंड, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, असम। सात्रिया डांस आप कहाँ पर देखेंगे? बच्चे यहाँ पर जवाब दे रहे हैं सात्रिया डांस के बारे में। सर ये हमारा असम का शास्त्रीय संगीत है, तो Sattriya is associated with Assam. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कुंद डांस जो है ये कहाँ पर होता है? कुंद डांस जम्मू कश्मीर, हरियाणा, मध्य प्रदेश, केरला। कुंद डांस आप कहाँ पर देखेंगे? तो दोस्तों कुंद कुंद डांस की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये हमारे जम्मू कश्मीर का फेमस फोक डांस है, याद रखिएगा। हिंदू तीर्थ स्थल जहां पर अभी सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है आर्टिकल 45 के तहत, यहाँ पर महिलाओं के प्रवेश को वर्जित किया जाना चाहिए, ऐसा चाल चल रहा है। महाराष्ट्र, केरल, यूपी या मध्य प्रदेश, कहाँ पर ये हमारा दिखेगा? तो सबरीमाला टेम्पल की तरफ जनता जा रही है कि सर यहाँ पर जो सही उत्तर होना चाहिए ये हमारा केरल है, तो केरल सबरीमाला के लिए फेमस है। भारत के सांस्कृतिक इतिहास से संदर्भ में भूटा क्या है? What is a Bhuta? Bhuta क्या है? तो ये सेमी क्लासिकल डांस केरला का है, पेंटिंग है गुजरात की, नरेटर है ये थिएटर संस्कृत का, या रिचुअल थिएटर है कर्नाटक का। यहाँ पर बताना है भूटा क्या है, व्हाट इज भूटा?
तो यहाँ पर <clears throat> भूटिया जनजाति है, भूटिया जनजाति सिक्किम की है, लेकिन भूटा क्या है ये नहीं पता। ये भूटा जो है ये हमारे कर्नाटक का एक रिचुअल थिएटर है, मंच अभ्यास है जिसको भूटा बोलते हैं। देवनारायण जी की फंड गायन ने के दौरान किस वाद्य यंत्र का प्रयोग किया था? जो हमारे देवनारायण जी हैं, रिचुअल ऑफ फंड जब इन्होंने गाया था तो कौन से का प्रयोग किया था? मंजीरा है, मंडल है, जंतर है या कुंडी है? भाई साहब तो दोस्तों यहाँ पर नहीं पता होगा, मुझे मालूम है इसका जवाब। इसका सही जवाब है जंतर का प्रयोग किया था देवनारायण जी ने। अभी आपको बताना है कि कांगड़ा जिले में बैसाखी को हम किस नाम से सेलिब्रेट करते हैं। कांगड़ा जो कि हमारे हिमाचल प्रदेश का प्रसिद्ध जगह है, किस नाम से इसको सेलिब्रेट करते हैं? लीसू है, सेंगसुम है, बिस्वा है या बेस्यू है? किस नाम से यहाँ पर इसको टिक करेंगे? <clears throat> बहुत बढ़िया दोस्तों, तो बैसाखी ये हमारे पंजाब का, हरियाणा का और आप देखेंगे तो हिमाचल प्रदेश से इससे जुड़ा हुआ है, वहां पर इसको बिस्वा के नाम से जानते हैं कांगड़ा। विदिशा में हेलियोडोरस स्तंभ किस भगवान को संबंधित है? हेलियोडोरस का जो स्तंभ विष्णु जी को, सूर्य को, इंद्र को या भगवान शिव को? तो यहाँ पर जनता ने जवाब देना फिर से शुरू कर दिया है कि जो हमारा हेलियोडोरस का स्तंभ है ये जिस भगवान को संबंधित है वो है भगवान विष्णु। तो विष्णु भगवान यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर एक जवाब चाहिए। भारत की विश्व धरोहर में मध्य प्रदेश में कौन सा नहीं है? रॉक शेल्टर ऑफ भीमटेका है, खजुराहो का मंदिर है, सन टेम्पल ऑफ कोणार्क है या सांची का स्तूप है। इनमें से मध्य प्रदेश में कौन सा नहीं है? तो दोस्तों याद रखिएगा हमारा जो दस रुपए की नोट के ऊपर बना हुआ सूर्य मंदिर है ये गंगा डायनेस्टी के राजा नरसिंह देव ने बनवाया था और ये उड़ीसा के में आपको देखने को मिलेगा। तो उड़ीसा जितने बच्चे बोल रहे हैं जवाब सही है। सन टेम्पल कहाँ पर है? सभी ने बताया कोणार्क में है। इनमें से उड़ीसा का पारंपरिक लोक कला रूप कौन सा है? रंगोली जो बनाते हैं वो कौन सा? मिग्गू है, झिगनती है, चौक पूर्णा है या कोलम है? जल्दी बताइए क्या होना चाहिए। <clears throat> तो उड़ीसा का पारंपरिक जो है वो कौन सा होना चाहिए? जनता ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है, सही सही उत्तर होना चाहिए बिल्कुल। यहाँ पर जितने लोग बोल रहे हैं कि सर हमारा जिगुनुति इज राइट आंसर, जिगुनुति जो है बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है। भाविया बैंडिट ये इनमें से किस से संबंधित है? कच्ची घोड़ा डांस है, फोक डांस है, people who roam the Rajasthan है या हमारे टाइप ऑफ मार्शल आर्ट है। भाविया बैंडिट जो है ये किससे संबंधित है? बहुत बढ़िया, तो यहाँ पर सारी की सारी जनता पार्टिसिपेट कर रही है, जवाब दे रही है और यहाँ पर बोल रहे हैं सर भाविया बैंडिट जो है ये हमारा एक नाच होता है राजस्थान के शेखावटी जिले में जिसको कच्ची घोड़ी बोलते हैं। ये राजस्थान के हमारे शेखावटी डिस्ट्रिक्ट में होता है, कच्ची घोड़ी ये डांस का नाम है। बिलासनी नाट्यम ये पारंपरिक डांस है जिसका ओरिजिन कहाँ से हुआ? केरला, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र या कर्नाटका? अभी आपको बताना है बिलासनी नाट्यम जो है ये आपका किससे संबंधित है। <clears throat> यहाँ पर जनता बोल रही है सर बिलासनी नृत्यम जो है ये हमारे आंध्र प्रदेश का प्रमुख नृत्य है, Vilasini Natyam related to Andhra Pradesh. Sitara Devi is associated with, Sitara Devi है जो वो किससे जुड़ी है? मणिपुर, कथक, गरबा या हमारे आ, हिंदुस्तानी संगीत, किससे जुड़ी है सितारा देवी? <clears throat> बहुत बढ़िया, तो सभी बच्चे यहाँ पर बोले सर ये सितारा देवी उत्तर प्रदेश का एक फेमस डांस फॉर्म है, जिसको हम लोग कथक बोलते हैं, उससे संबंधित है, सही जवाब हो जाएगा। आज ये क्लास का अंतिम क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड में कौन सा डांस करते हैं? जबारा है, गौर मोरिया है, चरबा है, तारंगमेल है। कौन सा डांस जो है उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड के इलाके में क्या आता है? बुंदेलखंड। बहुत बढ़िया, सभी बच्चों ने यहाँ पे जवाब देना शुरू कर दिया है। ये सारे हमारे जो डांस फॉर्म है, ये जवारा जो डांस है ये मध्य प्रदेश और बुंदेलखंड के एरिया में क्या आता है। गौर मोरिया ये छत्तीसगढ़ का डांस है, छत्तीसगढ़ का डांस है गौर मोरिया। अगर हम लोग चरबा की बात करें तो ये हिमाचल प्रदेश में होता है। और तारंग मेल वापस से एक इंपॉर्टेंट डांस फॉर्म जो गोवा में आपको देखने को मिलेगा, गोवा में हमारा देखने को मिलेगा। तेरा ताली राजस्थान में। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस का art and culture के ऊपर, जो कि प्रश्न बहुत सारे पूछने को आ रहे हैं। और इसीलिए जिस तरीके से पैटर्न चल रहा है हमारे जीए का, हम लोग यहाँ पर जो कठिन है, एडवांस लेवल है, उसको पकड़ करके प्रैक्टिस कर रहे हैं। दोस्तों यही प्रश्न जो है वो फाइनल सिलेक्शन कराने वाले हैं। तो थोड़ा सा art and culture को रिवीजन करिए और उसको याद करिए और यहाँ पर पार्टिसिपेट करिए। जितने भी दोस्त हमारे साथ यहाँ पर नए जुड़े हुए हैं, अगर आपको इस क्लास की लिंक चाहिए तो आप यहाँ पर टेलीग्राम में हमसे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक अभी आपको मैंने कमेंट करके दे दिया है, इसको आप कॉपी करके सर्च कर सकते हैं। अगर हम बात करेंगे यहाँ पर तो तीन सौ निन्यानवे रुपए का testbook पास एक साल के लिए आपको तीन सौ साठ रुपए का पड़ेगा जब आप Coupon Code का इस्तेमाल करेंगे। ये देखिए, जब आप Coupon Code का इस्तेमाल करेंगे तीन सौ साठ का कब मिलेगा? जब Coupon Code लगाएंगे पी ए से पंकज, सी से चौबे और पी ए एस एस, ये आप लगा सकते हैं यहाँ पर। और आप किसी भी कोर्स में इनरोल करना चाहते हैं, किसी भी कोर्स में इनरोल करने के लिए Coupon Code का इस्तेमाल करिए P A N K A J C. तो बीपीएससी से लेकर के बिहार एसएससी का कोर्स अभी लॉन्च हुआ है। अगर आप यहाँ पर एमटीएस की तैयारी कर रहे हैं तो एमटीएस के लिए कोर्स क्रैश कोर्स है testbook सेलेक्ट पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसमें जाकर के Coupon Code लगाइए पंकज सी और हजार रुपए से भी कम की कीमत का कोर्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, बाय गाइस, अब हो चुका है आपसे अलविदा लेने का। ढाई बजे मिलेंगे अपनी मास्टर क्लास में, जहां पर हम करंट अफेयर्स आपके साथ डिस्कस कर रहे होंगे मई और अप्रैल महीने के। तब तक के लिए जय हिंद, bye bye, take care and अपना ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, क्योंकि वहीं से आपका सिलेक्शन होने वाला है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बनिए, क्योंकि ऑर्डिनरी लोगों का सिलेक्शन नहीं होता है। जो लीग से अलग होते हैं, जिनमें कुछ कर गुजरने का जज्बा होता है, वही सेलेक्ट हो पाते हैं। बाय गाइस, जाते जाते अगर आपने वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करिएगा और नीचे कमेंट करके बताइए क्लास के बारे में।